कटरीना कैफ और विक्की कौशल को जान से मारने की धमकी देने वाले शख्स को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आरोपी की पहचान मनविंदर सिंह के नाम से हुई है और ये कटरीना को अपनी बीवी बताता है। जान से मारने की धमकी मिलने के बाद विक्की कौशल ने मुंबई के सांता क्रूज पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराई थी। कुछ ही घंटों के अंदर पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया, लेकिन जब पुलिस ने इसकी प्रोफाइल चेक की तो उनके भी होश उड़ गए। इसने विकी कटरीना की शादी की फोटो एडिट करके खुद की तस्वीर लगा दी है। आरोपी ने अपने एक वीडियो में दावा किया कि कटरीना और उसकी शादी 13 दिसंबर को हो चुकी है। इतना ही नहीं, आरोपी ने अपने वीडियो में ये भी दावा किया कि विक्की कौशल की शादी कटरीना से नहीं बल्कि उनकी बहन इजाबेला कैफ के साथ हुई है। अपनी एक वीडियो में आरोपी कह रहा है कि कटरीना की बहन इसाबेला कैफ को जान का खतरा था। ईसा पर एसिड अटैक हुआ था। ईसा किसी से प्यार करती थी, वो आदमी मर गया तो उसकी फैमिली वालों ने ईसा पर ही केस कर दिया और आरोप लगाया कि ईसा ने ही मर्डर करवाया है। इसलिए कटरीना ने फैसला किया कि वो राजस्थान में ड्रामा करेंगी और एंड मोमेंट में मंडप में ईसा को बिठा देंगी। इसी तरह से विक्की और ईसा की शादी हो गई है। अब ये शख्स इतनी बेवकूफ़ी क्यों दिखा रहा है, ये तो पुलिस बाहर निकलवा ही लेगी। लेकिन आपका इस बारे में क्या कहना है, हमें कमेंट्स में बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Friday Films को।